Welcome to your channel Bina studies. तो हमने लास्ट टाइम में बीस क्वेश्चन देखे थे ना, अब हम ट्वेंटी वन से फिर से देखते हैं, ठीक है? तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन ट्वेंटी वन है, ताम्र पाषाणिक कायथा संस्कृति की खोज की गई थी, ठीक है? किसने की थी मतलब? तो ये की थी वी एस वाकणकर ने, ठीक है ना? ये ध्यान रखिएगा। भारत में नवपाषाण काल का निम्नांकित में से कौन सा स्थान है था जहाँ बड़ी संख्या में हड्डी के औज़ार प्राप्त हुए? अभी ये क्वेश्चन मैंने पहले भी बताया था क्योंकि आ, ये रिपीट किया हुआ है इसमें। तो ये जगह थी आपका चिरंद या चिरांद नामक पुरा जो पुरा पुरा स्थल है, ये एक नवपाषाणिक स्थल है जो कि कहाँ पे है? बिहार के सायण ज़िले में, ठीक है। यहीं पे बड़ी संख्या में हड्डी के बने औज़ार प्राप्त हुए हैं और इस स्थल का उत्खनन उन्नीस सौ बासठ में पी के सिन्हा ने करवाया था, ठीक है। तेईसवां क्वेश्चन है, लंबवत पुरातात्विक उत्खनन के द्वारा, ठीक है, किसी संस्कृति के निम्न में से किस पक्ष का विशेष ज्ञान होता है? तो उत्खनन कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। दो प्रकार से मतलब उत्खनन करवाया जाता है, एक तो लंबवत और एक ऊर्ध्वाधर, ठीक है, यानी कि हॉरिजॉन्टल। तो ये जो जब हम लंबवत उत्खनन करवाते हैं, ठीक है, तो लंबवत उत्खनन से संपूर्ण संस्कृति का पता नहीं चलता, इससे विभिन्न संस्कृतियों के कालक्रम का पता चलता है, ठीक है। और संपूर्ण संस्कृति का किससे पता चलता है? जब हम ऊर्ध्वाधर उत्खनन करवाते हैं। इस प्रकार की खुदाई में किसी स्थान की लंबी खुदाई की जाती है, किसमें? जब हम लंबवत कराते हैं, ठीक है। चौबीसवां देखते हैं, अनाज की उपज प्रथम बार प्रारंभ हुई, ठीक है। तो ये अनाज की का उत्पादन सर्वप्रथम नवपाषाण में हुआ, जहाँ मानव कृषि एवं पशुपालन से परिचित हुआ। हालाँकि पशुपालन में वो मेसोलिथिक पीरियड में ही परिचित जाता है, क्योंकि बागोर और एक और साइट है, इसका मुझे नाम ध्यान नहीं आ रहा, राजस्थान बा, बागोर राजस्थान की है और आदमगढ़, यस आदमगढ़ में भी पशुपालन के सबसे एंशिएंट जो प्रमाण है वो प्राप्त होते हैं बागोर और आदमगढ़ से, ठीक है। एक राजस्थान की साइट है और एक मध्य प्रदेश की। तो भारतीय उपमहाद्वीप में कोल्डिहवा एवं मेहरगढ़ दो ऐसी नव पाषाणकालीन बस्ती तथा बस्ती हैं जहाँ से चावल एवं गेहूँ का पता चलता है। इस किताब में थोड़ी हिंदी मिस्टेक है, आप एडजस्ट कर लीजिएगा। तिथि क्रमानुसार निम्न को व्यवस्थित कीजिए, ठीक है ना। अगर आपको ऐसा दे दे तो सिंपल सी बात है, पहले क्या आएगा? पूरा पाषाण युग आएगा, फिर क्या आएगा? फिर आपका <clears throat> मध्य पाषाण युग आएगा, फिर आपका नव पाषाण युग आएगा, तब आएगा आपका ताम्र युग। इन्होंने लिखा है ना कि पूरा पाषाण काल छह लाख से दस लाख ईसा पूर्व, फिर ये आपको पता है ना इस, इसकी इसकी गिनती उल्टे में चलती है। फिर मध्य पाषाण काल दस लाख से आठ लाख ईसा पूर्व, फिर नौ पाषाण काल चार हजार से दस हजार ईसा पूर्व, ठीक है, तथा जो ताम्र पाषाण काल है, वो एक हज़ार से आठ सौ ईस्वी तक था। लेकिन ऐसा नहीं था कि ये पूरे भारत में यही क्रम था। कहीं कहीं नवपाषाण काल के तुरंत बाद महापाषाण आ जाता है। महा मतलब वहाँ पे ताम्र पाषाण वाला वहाँ संस्कृति ही नहीं आती just like South India. Robert Bruce Foote ने भारत ने भारत प्रथम, भारत में प्रथम पुरा पाषाणिक उपकरण किस स्थान से प्राप्त किया? इन्होंने किताब तो अच्छी लिखी, लेकिन हिंदी थोड़ी मिस्टेक कर दी है। तो ये रॉबर्ट ब्रूस फुट ने जो प्रथम पुरा पाषाणिक उपकरण है, वो मद्रास के पल्लवरम नामक स्थान से प्राप्त किया था। निम्नलिखित में से स्थलों में से कौन सा स्थल प्रागैतिहासिक जो शैल चित्रकला है, वहाँ के लिए प्रसिद्ध है? तो ये तो सबको पता है, भीमबेटका। यहाँ से 642 गुफाएँ प्राप्त होती हैं, जिनमें से 400 में चित्रों का अंकन है। इसमें कुल सोलह रंगों का प्रयोग हुआ है। सर्वाधिक संख्या में मध्य पाषाण काल के चित्र हैं। इस चित्र में नृत्य करता हुआ मानव समुदाय शिकार करते लोग तथा जंतुओं की उनतीस प्रजातियों आदि की बहुलता है। तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको याद रखना है 642 गुफाएँ हैं, इसमें 400 में अंकन है 16 रंगों का प्रयोग हुआ है। मध्य पाषाणकालीन साइट मतलब से सब, मतलब जो सबसे प्राचीन गुफा मिलती है जिसमें चित्रांकन है वो मध्य पाषाणकालीन है, ठीक है। हालाँकि ये गुफा का क्रम आपको ऐतिहासिक पीरियड तक प्राप्त होगा। इसमें नृत्य के दृश्य हैं, सामुदायिक शिकार का दृश्य है और जंतुओं की उनतीस प्रजातियों के, के मतलब चित्र मिले हैं। अधोलिखित संस्कृतियों में कौन सा पाषाण युगीन संस्कृति नहीं है? ठीक है, अच्छी बात है कि इसमें डिस्क्रिप्शन दिए हुए हैं। तो सोथी जो संस्कृति है वो राजस्थान के बीकानेर ज़िले में सोथी नामक स्थल पर इसका आविर्भाव हुआ है, यानी इसका उद्भव हुआ है। <coughs> सॉरी, इस स्थल पर प्राक हड़प्पा कालीन मृदभांड की जो अवश, के अवशेष हैं वो खुदाई में प्राप्त होते हैं, ठीक है ना। तो ये आप जान लीजिएगा जो सोथी संस्कृति है, है ना, वो पाषाण युगीन संस्कृति नहीं है, ठीक है। बाकी जो सोहन है, मद्रासियन है, विंध्य है। देखिए फिर उनतीसवां क्वेश्चन है, पूर्व पाषाण कालीन मानव का मुख्य धंधा था, क्या था? तो जो पूर्व पाषाणकालीन मानव का मुख्य व्यवसाय वो शिकार करना था, क्योंकि उसको मिट्टी के बर्तन बनाना तो आता नहीं था, ये तो नव पाषाण काल से आया है, ठीक है। हालाँकि मिट्टी के बर्तनों के बारे में लोग कहते हैं कि मेसोलिथिक के पीरियड से शुरू हो जाते हैं, लेकिन वो बहुत ही अनगढ़े और भद्दे टाइप के थे और मतलब बेसिकली जो स्टार्ट स्टार्ट हुआ वो नव पाषाण काल से हुआ। पशुपालन उसे आता नहीं था पूर्व पाषाण काल के लोगों को, कृषि कहाँ से आएगी, तो वो क्या करते थे, केवल शिकार करते थे, ठीक है। हस्त कुठार जो उपकरण है निम्नलिखित में से किस विधि का उपकरण है, ठीक है। ये तो हमें पता है कि हस्त कुठार पूर्व पाषाण काल का है, लेकिन किस विधि का है? तो एसुलियन संस्कृति बाई फेशियल, ठीक है ना, का हैंडेक्स को हैंडेक्स संस्कृति कहते हैं। हैंडेक्स को 28 दिसंबर अठारह में प्रोफेसर किंग ने मद्रास के वध मैदुरे और अति अतिरपक्कम से प्राप्त किया था। हस्त कुठार उपकरण पहले मद्रास में प्राप्त हुआ, इसीलिए इसे मद्रासी संस्कृति भी कहते हैं। तो मैंने आपको बताया था ना कि ARCHAEOLOGY का ये नियम है, जो चीज, जो हथियार या जो साइट पहले जहाँ से मिल गई, बाद में भले उसके बहुत सारे उसके क्रम मिलते जाएँ, अनेकों जगह से वो साइट मिले या वो हथियार मिले, लेकिन जहाँ से पहले मिली उसी के नाम पे उस स्थल का नाम या उस संस्कृति का नाम या उस वैसे बाकी सबके औजारों के नाम रख दिए जाते हैं। चूँकि पहली बार ये कहाँ से मिला, जो एसुलियन संस्कृति का बाईफेशियल हैंडेक्स है वो मद्रास मद्रास के मतलब मद्रास से पहले प्राप्त हुआ, इसलिए इसको मद्रासी संस्कृति का भी कहते हैं। प्राचीन भारत में जो विधवा पुनर्विवाह कर लेती थी उसे कहा जाता था। ये क्वेश्चन वैसे ARCHAEOLOGY वालों के लिए नहीं है, ये HISTORY वालों के लिए, ठीक है। प्राचीन भारत में जो विधवा पुनर्विवाह कर लेती थी उसे पुनर्भू कहा जाता था। लघु पाषाण उपकरण अधोलिखित किस संस्कृति का प्रमुख उद्योग है, ठीक है। तो आपको पता है ये लघु पाषाण यानी जो माइक्रोलिथिक की बात कर रहे हैं ये मध्य पाषाण का है, ठीक है। मध्य पाषाण काल में लघु उपकरणों का सबसे पहले सी एल क्लाइल ने 1867 में विंध्य क्षेत्र में खोजा था, ठीक है ना। इस काल के उपकरण बहुत छोटे थे, इसलिए इन उपकरणों को लघु पाषाण का, काल का कहा जाता था। इस काल के उपकरण अर्धचंद्राकार, त्रिभुजामुखी और सम-, समलंब चतुर्भुजी औजारों में, मतलब औजारों का इस काल में निर्माण हुआ। मतलब इन तीनों का नाम रट लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये तीनों इंपॉर्टेंट हैं माइक्रोलिथिक जो टूल्स हैं उनमें, ठीक है। फिर हम देखते हैं, <clears throat> हाँ ये क्वेश्चन है आपका 33, ताम्र निधि निधियाँ आर्यों का कर्तव्य है, ठीक है, किसका कथन है? ये तो बड़ा नया नया है, ये मेरे लिए भी नया है। ये एच गोल्डन का कथन है कि ताम्र निधियाँ आर्यों का कर्तव्य है, ठीक है। निम्न, अ, निम्न नव पाषाण, पाषाणिक स्थल से पशु बाड़े का प्रमाण मिलता है, तो कहाँ से मिलता है? महगढ़ा से, ठीक है ना। नवपाषाण काल में मानव विकसित हो गया था, ठीक है, तथा महगढ़ा से पशुओं का बाड़ा या गौशाला, सावा के दाने, झरबेर की गुठलियाँ, ये सब खाने वाले, अ, मतलब, अ, क्या कहते हैं उनको, अनाजों के नाम है, अ, 20 या 28 झोपड़ियों से, के, अ, से संबंध के स्तंभ गर्त के साक्ष्य मिलते हैं। स्तंभ गर्त जानते हैं आप क्या होता है? जैसे मान लीजिए खंबे को लगा के कोई झोपड़ी खड़ी की गई हो तो वहाँ पे ना, अ, गड्ढा सा बन जाएगा, निशान बन जाएगा, ठीक है, उस, अ, डंडे को लगाने का, मतलब उस, अ, मतलब वो तो मतलब जो पिलर की तरह यूज होता होगा, ठीक है, उसको बोलते हैं स्तंभ गर्त, ठीक है।
और फिर है इनाम गाँव प्रमुख स्थल है तो ये कहाँ का है? तो जो इनाम गाँव है, महाराष्ट्र के प्रमुख स्थलों में चिरकी नेवासा, भदने पसर पसर, बोरी या वारी एवं इनाम गाँव प्रमुख स्थल है। तो महाराष्ट्र के सभी स्थलों का नाम इसने बता दिया। ये सब महाराष्ट्र के हैं और इनाम गाँव भी, जो इनाम गाँव भी महाराष्ट्र का है। बोरी से निम्न पाषाण काल के प्राचीनतम तिथि ज्ञात की गई है। हाँ ये आप जब आप डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। ये आपको उसमें है, ये ये बोरी वाला ये कथन आपका पुरातत्व विमर्श में है। महापाषाण संस्कृति संबद्ध है किससे? तो महापाषाण संस्कृति का संबंध किससे है? लोहे से है। लोहा की खोज लगभग एक हज़ार ईसा पूर्व में अतिरंजी खेड़ा से मतलब सबसे प्राचीन है वो ये प्राप्त होता है कि अतिरंजी खेड़ा से प्राप्त हुआ है। लेकिन अब जो इसकी डेट है ना, ये और आगे जाती है। कुछ लोग कहते हैं कि मतलब कुछ हिस्टोरियंस का मानना है कि अब लोहे का जो हाँ मतलब प्राचीनता है वो 1200 से 1400 ईसा पूर्व जाती है, ठीक है। प्रसिद्ध भीम, जो प्रसिद्ध भीम बेटिका है, वो गुफा कहाँ है? बहुत इजी सा सवाल है। ये मध्य प्रदेश के रायसेन ज़िले में है, ठीक है। उन्नीस में विष्णुधर वाकणकर ने इसकी खोज की थी। यहाँ प्रमुख रूप से कला का नाटकीय साक्ष्य भीमबेटका के समकक्ष गुफा, यानी जो ऑडिटोरियम से प्राप्त होता है, इन गुफाओं में ताम्र पाषाण काल एवं ऐतिहासिक काल के के साथ सात कालों के चित्र मिले हैं। मतलब शुरू होता है आपका मध्य पाषाण काल से सबसे प्राचीन और जाता कहाँ तक है? ऐतिहासिक काल तक। कुल मिला के सात कालों के मिलते हैं, ठीक है? चावल का प्राचीनतम जो प्रमाण है कहाँ से प्राप्त हुआ? तो मैंने आपको बताया था अगर ऑप्शन में इसने दिया है बिहार, बंगाल, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ तो अगर ऑप्शन में लहुरा देव या कोल्डेहवा है तो आप लहुरा देव मारेंगे। लेकिन इसने पूछा है कि, इसने तो स्टेट पूछा है तो कोल्डेहवा भी उत्तर प्रदेश में है और लहुरा देव भी उत्तर प्रदेश में है तो हम मारेंगे उत्तर प्रदेश। और इसकी व्याख्या में इसने दिया है, लहुरा देव यूपी के संत कबीर नगर में कृषि किए जाने का प्राचीनतम साक्ष्य यहाँ से मिला है, यहीं से चावल का भी प्राचीनतम महत्वपूर्ण साक्ष्य मिला है। लहुरा देव की काल, जो कालाविधि है वो आठ हज़ार से नौ हज़ार बीसी गई है, ठीक है। ब्लेड और ब्यूरिन चारित्रिक उपकरण है, मतलब किस काल के हैं? तो उच्च पूर्व पाषाण काल का समय तैतीस हज़ार बीसी से लेके ये एक हज़ार दे रहा है, हालाँकि इट्स नॉट एक हज़ार, ये दस हज़ार है, ठीक है, ये गलत है। दस हज़ार बीसी तक माना जाता है। इसे मैंगडेलियन संस्कृति कहा जाता है। इस काल का मुख्य उपकरण ब्लेड था, इसलिए इसे ब्लेड प्रधान उच्च पूर्व पाषाण काल भी <coughs> कहते हैं। सॉरी, मध्य पाषाणिक स्थल चौपानी मांडो स्थित है।
चौपानी मांडो कहाँ है? इलाहाबाद ये इलाहाबाद के कोराव तहसील में बूंदी बेलन नदी के किनारे स्थित है। इसकी खोज बीबी शर्मा बीबी मिश्रा ने की थी। यहाँ से जंगली चावल, हस्तनिर्मित मृदभांड एवं अन्नागारों के साक्ष्य मिले हैं। चौपानी मांडो को पूरा पाषाण तथा मध्य पाषाण काल के बीच के संक्रमण अवस्था का प्रतीक माना जाता है। सॉरी गाइस, मैं आगे का लेक्चर आगे कंटिन्यू करूंगी, कोई मेरे घर पे आ गया, sorry. See you then, take care, bye.